दोस्तों, रंगों वाली होली खेलने से एक दिन पहले होलिका दहन मनाया जाता है। होलिका दहन को बुराई पर अच्छाई के विजय के रूप में मनाते हैं। होलिका दहन के दिन होलिका की पूजा करने का विधान है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार इस दिन विष्णु भक्त प्रहलाद को जलाने वाली होलिका खुद ही अग्नि में जल गई थी, जिस कारण इस दिन होलिका दहन किया जाता है। आइए जानते हैं होलिका दहन की पूरी कथा। होलिका दहन का शुभ मुहूर्त हिंदू पंचांग के अनुसार इस बार 24 मार्च 2024 को रात्रि ग्यारह बजकर तेरह मिनट से लेकर अगले दिन 25 मार्च को देर रात बारह बजकर सत्ताईस मिनट तक रहेगा। होलिका दहन की पूजा करने के लिए कुल अवधि का समय एक घंटा चौदह मिनट तक रहेगा। डॉट होलिका दहन की पौराणिक कथा। राजा हिरण्यकश्यप काफी अहंकारी था और वह खुद को ईश्वर मानने लगा था। इसी के कारण नगर से लेकर उसने हर एक व्यक्ति को इस बात के लिए जोर किया कि वह लोग किसी भी देवी देवता को नहीं बल्कि उसे ही पूजे। हर कोई उसके खौफ से उन्हें ही पूजने लगे। लेकिन हिरण्यकश्यप का पुत्र प्रहलाद भगवान विष्णु का परम भक्त था। पिता के लाख समझाने के बाद भी प्रहलाद ने उनका एक न मानी और विष्णु भक्त बना रहा। इसके बाद उसे कई तरह की यातनाएं भी दी। बेटे प्रहलाद को हाथों के पैरों से कुचलने की कोशिश की, सांपों के तहखाने में बंद किया, जंजीरों से बांधकर पानी में डुबाया जैसे कई अत्याचार किए। लेकिन प्रहलाद हर बार बच गए और वो वैसे ही अपनी भक्ति में लीन रहे। ऐसे में हिरण्यकश्यप ने अपने बेटे को मृत्यु के घाट उतारने के बारे में फैसला ले लिया। ऐसे में हिरण्यकश्यप ने अपनी बहन होलिका को इस फैसले के बारे में बताया। डॉट बता दें कि होलिका को ब्रह्मा जी ने एक ऐसा दुशाला दिया था कि जिसे ओढ़कर वह अग्नि से भी नहीं जल सकती है। डॉट योजना के अनुसार होलिका दुशाला के साथ अपने भतीजे प्रहलाद को लेकर हवन कुंड में बैठना था। ऐसे में होलिका ने अपने भाई की बात दबाव में आकर स्वीकार कर ली। इसके बाद फाल्गुन मास की पूर्णिमा तिथि को होलिका प्रहलाद को लेकर हवन कुंड में बैठ गई। लेकिन भगवान विष्णु की कृपा से अचानक से ऐसी तेज हवा चलने लगी कि वह दुशाला उड़कर प्रहलाद को ढक लिया और होलिका आग में जल गई।